गाइज मैं अभी कहा हूँ पताए अमृत के पेड़ पे वाइज गूड मॉर्निंग वेलकम तो मैं न्यू व्लोग तो गाइज मैं छट पे आके व्लोग स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि नीचे सब लोग थे तो मैं को व्लोग स्टार्ट करते हुए भी शरम आ रही थी अभी तो पूरा व्लोग उनके सामने रिकॉर्ड करना है तो जैसे तैसे करूंगा जितना हो सके और गाइज यहां पर रवीना इस्कुल जाने के लिए रेडी हो रही है मजदूरी करनी पट रही है भाई सब क्या करें अधिन प्रवी शरम इस्कुल जाने के लिए रेडी हो चुकी है और गाइज यहां पर विक्रम अभी तक उटा नहीं है दस बज रही है सुबहर की साले तूट पूट सुबहर की उठ चपरी जाले उठ चपरी साले उठ मेरे को पता ही नहीं था दो अपर की विटास बस्ती है आपका यह उपकार जिंदगी भर याद रहेगा मुझे गाइज यालसी लोग यहां पर पड़े हूँ है अभी मगर मच की तरह अभी मेरा फोल लाके जो मुझे पूंच यह सुबह पहली गाइस में नानी जी और मम्मी के पासं बेटा हूँ और हम दिनों बाते कर रहे हैं बड़िया मजे में हो ना भई सुबह पहली उठके फोन जला रहा है और क्या देख रहा है अरे यार मेरा व्लोग ही देख रहा है और क्या दुद्ध पी रहा है अच्छा हल्दी वाला दुद्ध आज खाने में बनी है दाल बाट्टी इस इनकी सुबह सुबह वापस मिटिंग चल गई है यहां पर दूप सकते हुए इसे बते कुन करता है फोन में देख रहे है अरे उट जा भाई अब तो ग्यारा बच चुकी है वाई साब कर शाम को उठाई है क्या बेए उट तो यहां पर पपीता खाते हुए नानीची औ अब करो हाथ जोड़के मैं ममता तयार हुए थी शादी में जाने के लिए नहीं फोटो शूट के लिए लेकिन इसको काम करना बढ़ रहा है इस घर की शाद पे जा रहे हैं फोटो शूट करने के लिए काईज आपको कुछ बता रहा हूं यह देखो जब क्या बाए लिटरल यह कहां पर सोया पड़ा है ओए उठ जा शाम हो गई अब तो अपना काम करना ओए फीडियो पर सो रखा है वैसाब सुबह का गाईज यह स्कुल से आ चुकी है और यह क्या ठोक के लाई है क्या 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 कार्डी थी हाथ के लग गई है अच्छा इस में जा रहा हूं यहां पर बाड़े में यहां पर भी बहुत सारे फल सब्जी अउगा रखी ए मैं अब ही कहा हूं पताए अम्रूत के पैड़ पे वो दार मिठाई है अब इस शाम के पांच बज रहे है और हम जा रहे हैं यहां से कलवल तो चलो चलते हैं नपाणिया से तो आ गए है मंगलवारे यहां पर ममी के कुछ काम है फिर यहां से जैसे काम होता है तो हम अपने घर जाएंगे फिर वाइस हमको यहां पर शाम हो गई है और वाई सब आज भी जोड़ा ठन लगने वाली है काइस तो अब भी चलते हैं नो इंस्टोप अपने गर अब तो गई जश्ट हम गर पर आ गए हैं और मेरे दादा जी आ रहे हैं बाहर से वाई होप आपको दिखाई दे रहा होगा क्योंकि अंदेरा बहुत ज्यादा हो गया है हेलो यहां पे टीनू रोटी घारी और दादी मेरी दादी जी है यह अब हम हमारे गर पे आगे हैं और इधर टीनू आठा गुन रही है रोटी सब्सी की तयारी करते हैं और इधर ममी कुछ काम कर रही है इस व्लोग को करता हूं और आपको व्लोग पिसन आए और पसद आए तो व्लोग को लाइक कर देना हो चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्रेब करें मिल देखे लिगी नेक्स व्लोग में थेंक्स वरोजिंग